नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का टेक्निक फिवर यूट्यूब चैनल में और आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं क्या हम पूरी इस EMI को समय से पहले बढ़ सकते हैं इसमें हमें बन्यफिट होगा या फिर नुकसान होगा बहुत सारे लोग यूट्यूब पर पूछ रहे थे अगर हम इमाई को जल्दी बढ़ देंगे तो हमें क्या इसमें नुकसान होगा आप फिर पूरा इंट्रेस्ट पे करना पड़े ओ मैं क्योंना यह माई के टेनियोर को पूरे होने से पहले ही यह मैं भर दूं तो अब मैं बताऊंगा कि आप यह सकते के नहीं कर सकते आपको इसमें फायदा हो यगा नुकसान होगा दोस्तों बहुत सारे credit card company और bank आपको यह अनुमती नहीं देते कि आप समय से पहले EMI close कर दें लेकिन फिर भी कुछ credit card company ऐसी हैं जो आपको यह मौका देती हैं कि आपके पास अगर पैसा है तो आप पूरा पैसा एक मुस्त भर दें उसके बाद आपको EMI बरने की आवस्यक्ता नहीं होगी लेकिन यहां पर भी एक point होता है कि जो remaining outstanding आपकी बच रही होती है उस time पर उसके उपर वो आपको 20-30% लेती है for closure के लिए आपकी EMI को तो ऐसे में आपको नुक्सान हो रहा है या फायदा हो रहा ही है आपको calculate करना कि आपकी जो outstanding बच रही है उसके उपर 2 या 3% अगर आपको देना पड़ रहा है तो उसके बाद जो EMI बन रही है उसके उपर इंट्रेस्ट लग रहा है वो वाला ज्यादा है या फिर आपको जो for closure करने के लिए EMI को देना पड़ रहा है वो ज्यादा है तो या आप calculation करनी पड़ेंगी और इसके लिए आपको अपने बैंक में बात करनी पड़ेंगी कि आप अपनी EMI को close करवाना चाहरा है तो बो कोई charge लगाते है फूर क्लोजर के लिए EMI के या नहीं लगाते है आपको bank से बात करना पड़ेंगे बहुत सारी कंपनियां ऐसी भी है जो आपकी E EMI जो है चलती रहेगी तो इसके लिए आपको अपने bank में बात करनी पड़ेगी और आपको self calculation करनी पड़ेगी कि for closer के time पर जो आपसे चार्द लिया जा रहा है वो कितना चार्द है कितने percentage है और आपकी EMI बंद गया आती हर बंत में तो वो कितनी है उस पर कितना interest लगता ह है वो interest और उसका interest दोनों calculate करके जो वाला ज्यादा होगा उसको छोड़के आप दूसरा रास्ता चोन सकते हैं और अब मैं बात करूँ आप से कि अगर आपका जो bank है या credit card institution है वो आपको permission नहीं देता for closer आपकी EMI account की तो आपको ऐसे में क्या करना चाहिए दोस्तों अगर आपके पास पूरा पैसा है तो आप अपना जो है पूरा पैसा अपने credit card में भर सकते हैं ऐसी condition में और आपकी जो आने बाली EMI होंगी उनमें वो automatically adjust हो जाएगा और आपकी बिल में नहीं आएगा सिर्फ आपको interest पे करना रहेगा उतने रंबे time तक का जितनी EMI बची हुई है लेकिन ऐसा करने से पहले आप एक बार अपने bank में या credit card company में बात जरूर कर लें और उनको पूछ लें कि फोर क्लोजर पर कोई चार्ज लगता है या नहीं लगता है तो आपकी जो EMI है वो free में अगर terminate हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है लेकिन इसका कोई भी fixed math नहीं है यह depend करता है card to card पर दोस्तो मुझे उम्मीद है कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो please वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इसी के साथ मैं मिलूँगा आपसे अपने आने बाले किसी दूसर वीडियो में तब तक के लिए कुछ रहें और सीखते रहें कोई नई टेक्निक